आज में आपको बताऊंगा कि यह जरूर सबसक्राइब करते हैं जानते कि आपको इनमिया कहलना रिजन कोई भी हो एंगर शरीर में और बशूकिती बिमारी, काभी चेतावनी दे सकता है एनेमिया जो होता है सरी में अगर फूर्ण भी कमी हो रहा है कोई न कोई गंभीर विमारी जरूर हो सकते हैं आपको एनेमिया से गरसिक व्यक्तियों को अक्सर ठंड लगती है या सरीर में कमजोरी और उर्जया की कमी महसूस होती है जब आप महिलाओं में गर्व अवस्ता के समय खून की कमी होने के कारण एनेमिया होने के खत्रा होता है कि जब भी अगर कोई भी महिलाओ और गर्व अवस्ता में है तो उसके सरीर में खून के कमी हो जा दिया क्योंकि जो उसके बेबी होते हैं उस बेबी को भी बलड की जरूरत पर जमने शहरे हुआ करदबूस यह जहाता है तो अपर होसी जाणा हुआ 2023 बीमार हिए में नियुक्तां यह कुछ कारण है अब हम जान लेते हैं कि इनिमय हमारे परकार्प होते हैं जो मुख्य मुख्य एनेमिया वो मैं बता रहा हूं आपको और यह क्या होता है या क्या होता है तो इसमें आप देखोगे सबसे पहले जो होता है अप्लास्टिक एनेमिया यह तब होता है जब आपका सरीर प्रयाप्त मात्रा में लाल रक्त कोशिकाओ का उत्पादन नहीं कर पाता है और यह जो एनेविया होता है इस एनेविया में क्या होता है आपके सरीर में फुन बनता स्राव या आयरंग के बढ़ते नुकसान होते हैं जब भी अगर आपको आयरेंड डिशन्सी एनेमिया अगर होता है तो आपको समझना है कि आप क्या कर रहो चुछ ऑजब नहीं ले रहे इसमें लाल रखत पूश्कषिका है अपनी संडोक्षा उसका और अक्सीजन ले जाने की छंपा को दियता है इसे लॉसी और जो हमारा अरबीसी होता है उसके काम तो यह होता है कि आक्सीजन को हमारे बोडी के अंदर पहुंचाना वहां से करवनेजिक्षाइड को बाहर निकालने के लिए यह निकि अगर माता पीटा को अगर हुआ है तो बच्चों में भी चांसेस रहता है कि उनको भी सीगल सेल अनुगत इस्तिति है इसमें रखते में हीमोगोमिन के अस्तर कम हो जाते है तो थालेसीमिया के अच्छा व्यक्ति को आप देखोगे जो बीटाट्रेट होते हैं उसमें आप कैंसर के रूप में भी यह परवर्त हो जाते हैं इसका मुख्यकारण शरीज में और फरयाप्ति विटामिन B12 या फोलेट होता है यह विटामिन आर्वेसी के निर्माण में और सकता है जब भी आपको सरी में विटामिन B12 या फोलेट एसिट की अगर कमी होती है तो आपको जो देखोगे विटामिन डिफिसेंसी एनिमिया हो जाता है तो अगर विटामिन डिफिसेंसी एनि जड़े दचाये